गुड डे फ्रेंड्स, और मेरी पिछली वीडियो बैगुन भाजा में पूछी गई पहेली का जवाब है बर्थडे सॉन्ग। और आज की पहेली के लिए मेरी इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन ऊ ला ला, और आप इसे चिकन मसाला भी कह सकते हैं। और ये जो चिकन मसाला है ये टेस्ट में बहुत ही यम्मी होता है। इस रेसिपी को आप ये भी बोल सकते हैं कि ये सूखा मसालेदार चिकन है जो कि स्पाइसी होने के साथ साथ एक यम्मी रेसिपी भी होता है। और अगर आप स्पाइसी चिकन खाना पसंद करते हैं तो ये मेरी रेसिपी आपके लिए ही है। और अगर आप स्पाइसी नहीं भी खाते हैं तो आप इसमें ग्रीन चिलीज़ और स्पाइसेस की क्वांटिटी को अपने हिसाब से कन्वर्ट भी कर सकते हैं, यानी कि कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं चिकन उलाला की रेसिपी। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा आधा किलो चिकन, फ्रेश वॉश्ड है, ये मैंने वॉश किया हुआ है, इसको वॉश करके रखा है। और देगी मिर्च दो बड़े चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट एक बड़ा चम्मच, कसूरी मेथी एक चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार, काली मिर्च ली है हमने एक छोटा चम्मच, और ग्रीन चिलीज़ ली है मैंने लंबी लंबी काट के चीरा लगा के चार से पाँच, और ये बहुत तीखी वाली मिर्च हैं। और टमाटो प्यूरी लेंगे हम, चार टमाटर की प्यूरी ली है मैंने, और ये चार बड़े प्याज मैंने कट करके रखे हैं, आप कह सकते हैं कि चॉप करके रखे हैं। तो ये अगर आपको ये जो प्याज हैं और जो टमाटर हैं ये बहुत ही आपको दिख रहे होंगे कि फाइनली चॉप्ड हैं। तो अगर आपको याद हो तो मैंने पिजन ब्रांड का एक चॉपर का रिव्यू भी किया था अपने इसी चैनल पर, तो आप जो ऊपर लिंक आ रहा है इस पर जाकर उसका रिव्यू वीडियो भी देख सकते हैं। और देखिए कितने महीन महीन एकदम बारीक कटे हुए प्याज हैं और एकदम चॉपर से ही मैंने चॉप किए हुए टमाटर भी हैं। तो ये लेंगे हम भुना हुआ जीरा पिसा हुआ और थोड़ा सा धनिया, दही दो बड़े चम्मच, काली मिर्च थोड़ी सी, दालचीनी दो, दो लौंग, दो इलायची, दो एक बड़ी इलायची, थोड़ा सा जीरा। तो अब हम एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और उसके अंदर डालेंगे हम ये सारे खड़े मसाले। तो ये देखिए, और हल्का सा इनको सौते करेंगे। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे जो हमने चॉप करके रखे हैं, और देखिए इनको मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
और अब इसको थोड़ा सा भुन लेंगे हम, थोड़ा सा लाइट ब्राउनिश हो जाएगा कलर इसका। फिर हम इसमें चिकन के पीसेस डालेंगे आराम आराम से, एक एक करके। और हम हमने इसमें चिकन के पीसेस डाल दिए हैं। देखिए अब इसको थोड़ी देर हम पका लेंगे ऐसे ही, अच्छे से भुनना है। और इसमें डालेंगे हम मिर्चें जो हमने काट के रखी थी, हरी मिर्च। और ये बहुत ही स्पाइसी चिलीज़ हैं, ये देखिए। अब इसको थोड़ा देर हम भुनने देंगे और उसके बाद इसके अंदर डालेंगे हम गरम मसाला पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। मैंने हाफ के जी चिकन लिया है तो आप उसी हिसाब से डालें नमक इसमें। और ये लिया हमने भुना हुआ जीरा का पाउडर, काली मिर्च एक चम्मच, धनिया पाउडर दो बड़े चम्मच, हल्दी लिए थोड़ी सी, देगी मिर्च दो बड़े चम्मच और जिंजर गार्लिक का पेस्ट इसमें डालेंगे। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन मसालों को चिकन के अंदर। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है अपनी वीडियोस में कि किनारे किनारे ही चलाना है। अब इसमें हम दही डाल देंगे और अब इसे भी हम ऐसे ही चला लेंगे आराम आराम से। ये देखिए थोड़ी देर तक इसको भुनना है मसालों को और चलाते रहेंगे हम इसे। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। अब हम इसे ढक लेंगे। अब पंद्रह मिनट के बाद हम इसे खोल लेंगे। ये देखिए और कितना सुनहरा सा कलर आ गया है इसका। इसको थोड़ा सा चला लेंगे हम। अब इसमें डालेंगे हम टमाटर की प्यूरी, जो फाइनली चॉप्ड टमाटोज़ थे हमारे, और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब देखिए इसको हल्का हल्का चलाएंगे, ऐसी पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि ये सारा पानी अभी ये चिकन जो है ये एब्जॉर्ब कर लेगा थोड़ी देर में। और देखिए इसके बाद हम इसे फिर से ढकेंगे दस मिनट के लिए। अब दस मिनट के बाद हम इसे ओपन करेंगे और ये देखिए हमारा चिकन पक चुका है। और फ्रेंड्स मैंने जो ये चिकन है ये थोड़े छोटे पीसेस लिए हैं, आप अपने हिसाब से भी पीसेस ले सकते हैं बड़े बड़े। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे रोस्टेड कसूरी मेथी एक चम्मच, और अब डालेंगे धनिया कटा हुआ हरा धनिया फ्रेश, कोरिएंडर लीव्स स्प्रिंकल कर देंगे। अब हम इन्हें भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और ये हमारा चिकन मसाला और चिकन ऊ लाला भी बनके तैयार हो चुका है। चलिए इसे फटाफट सर्व कर लेते हैं। ये देखिए अब मैं इसे सर्व करने जा रही हूँ।
तो ये हमने इसे सर्व कर लिया है और देखिए इसमें बिल्कुल भी ग्रेवी नहीं बची है, थिक बना है ये। और इसका असली मज़ा जो है वो नान और पराठों के साथ आता है। और अगर आप इनके साथ इसे खाएंगे तो आप इसे ज़रूर बार बार बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी पहेली थोड़ी डिफरेंट है। तो बताइए, एक पीपल के पेड़ के नीचे तीन आदमी बैठे थे, गूंगा, बहरा और लंगड़ा। ऊपर से एक आम गिरा, तो बताओ सबसे पहले कौन उसे उठाएगा? और फ्रेंड्स, अगर आज की आपको ये मेरी चिकन उलाला की रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ कमेंट भी ज़रूर करें। Thank you.